दोस्तों, स्पॉट ब्रश टूल के बाद अब हम जिस हीलिंग टूल को स्टडी करने लगे हैं वो है Healing Brush Tool. दोस्तों, स्पॉट हीलिंग और Healing Brush Tool का काम तकरीबन एक जैसा ही है। दोनों टूल्स इमेजेस को क्लीन और एडिट करने के काम आते हैं, लेकिन Healing Brush Tool की कुछ अपनी खसूसियात हैं जिनको हम इस लेसन में स्टडी करेंगे। दोस्तों, आप लोगों के घरों में कुछ ऐसे इमेजेस होंगे आपके ग्रैंड पेरेंट्स के या कुछ ओल्ड पीपल के जो पड़े पड़े ख़राब हो चुके होंगे, उनके ऊपर कुछ अजीब से आर्टिफैक्ट्स और कुछ स्पॉट्स पड़ चुके होंगे। ऐसा ही एक इमेज इस वक्त आप लोग स्क्रीन पे अपने सामने देख सकते हैं। दोस्तों, इस तरह के किसी भी इमेज को रीस्टोर करने के लिए और इसकी हालत को बेहतर बनाने के लिए हम लोग फ़ोटोशॉप में Healing Brush Tool जैसे टूल का सहारा लेते हैं। तो चलें चलते हैं फ़ोटोशॉप की तरफ और Healing Brush Tool की मदद से इस इमेज को ट्रीट करने की कोशिश करते हैं। दोस्तों, ये इमेज आप लोग अपने सामने स्क्रीन पे देख सकते हैं। फ़ोटोशॉप में मैंने इस इमेज को ड्रैग कर लिया हुआ है। अच्छा, जो Healing Brush Tool है उसकी शॉर्ट की भी बिल्कुल सेम है जो स्पॉट Healing Brush Tool की थी। ये आपके सामने स्क्रीन पे इस वक्त नज़र आ रहा है कि ये स्पॉट Healing Brush Tool के बिल्कुल नीचे हमारे पास अवेलेबल है जी Healing Brush Tool, और इसकी शॉर्ट की भी जे है। आप जैसे जे प्रेस करेंगे आप Healing Brush Tool में पहुंच जाएंगे। अच्छा, यहाँ पे अब अगर सब मेन्यू में आके यहाँ पे देखें ऊपर हमारे पास क्या ऑप्शंस हैं। यहाँ पे एक तो बिल्कुल सेम वही ऑप्शन है हमारे पास जो स्पॉट Healing Brush Tool में थी। यहाँ से हम इसका साइज़ जो है वो बड़ा छोटा कर सकते हैं। इसके अलावा हम यहाँ से इसकी हार्डनेस को कम ज़्यादा कर सकते हैं और स्पेसिंग को भी यहाँ से कंट्रोल कर सकते हैं। अच्छा, इसके बाद बिल्कुल उसी तरह यहाँ पे हमारे पास वो कुछ मोड हैं, लेयर स्टाइल्स हैं। इसके बाद इसमें जो एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो है ये। दोस्तों, यहाँ पे अगर मैं क्लिक करूँ तो लिखा हुआ है current layer, current and below और ऑल लेयर्स। अगर मैं यहाँ से आके एक न्यू लेयर लूँ और यहाँ से मैं ऑल लेयर्स की ऑप्शन को क्लिक कर दूँ तो इसका मतलब है कि इस लेयर के ऊपर जब मैं Healing Brush Tool से काम करूँगा वो ओवरऑल तमाम लेयर्स के ऊपर नज़र आएगा। लिहाजा मैं यहाँ पे ऑल लेयर्स की ऑप्शन को क्लिक करता हूँ और अब मैं आप लोगों को यहाँ पे इसको जूम करके Healing Brush Tool जो है उसको यूज़ करके दिखाता हूँ। अच्छा जी, ये हमने Healing Brush Tool लिया।
दोस्तों, एक जो थोड़ी सी चीज़ स्पॉट हीलिंग में और हीलिंग में डिफरेंट है इसके यूजेज के हवाले से, वो ये है कि स्पॉट Healing Brush Tool में तो हम सीधा आके स्ट्रेट यहाँ पे क्लिक कर देते थे, लेकिन आपने देखा यहाँ पे अगर मैं स्पॉट हीलिंग की तरह आके क्लिक करता हूँ तो वो मुझे एक एरर दे देता है फ़ोटोशॉप, लिहाजा इसका तरीका थोड़ा सा डिफरेंट है। दोस्तों, आपने करना क्या है, Healing Brush Tool के लिए आपने कहीं से भी करीब तरीन एरिया से, यानी मिसाल के तौर पे अगर मैं यहाँ से इस इमेज को क्लीन करना शुरू कर रहा हूँ तो मैं यहाँ करीब तरीन एरिया से ऑल्ट क्लिक करके यहाँ पे क्लिक करूँगा। जैसे ही मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा, अब अगर इसको मैं आपको थोड़ा सा बड़ा करके दिखाऊं तो ये देखें, ये आप देख सकते हैं कि ये ब्रश ने उस जगह को कॉपी कर लिया। ठीक है जी। अब मैं आके यहाँ पे हल्का सा इसको अगर फेरता हूँ तो ये देखें मेरा वो जो एरिया है वो बिल्कुल क्लीन होता जा रहा है। अब आपने करना क्या है कि आपने इसी प्रोसेस को रिपीट करते जाना है। ये देखें मैं बार बार ये मैंने बेसिकली सोर्स लिया है और आप भी इसी तरह से सोर्स लेते जाएंगे जिस तरह से मैं ले रहा हूँ, और आप Healing Brush Tool की मदद से इमेज को क्लीन करते जाएंगे। जैसे कि इस वक्त आप देख रहे हैं कि आपका जो इमेज है वो बिल्कुल नीट क्लीन होना शुरू हो गया। ये देख लें। अच्छा, इस Healing Brush Tool में बेसिकली आपको ये तो पता चल गया कि ये एक जगह से कॉपी करता है और दूसरी जगह पे पेस्ट कर देता है, और उसके लिए हमें ऑल्ट होल्ड करके रखना पड़ेगा और वहाँ से हम पहले यहाँ से एक जगह से क्लिक करके उसको पिक करेंगे एरिया को, पिक्सल्स को, और यहाँ पे आके या जहाँ पे भी जाके हम करना चाहते हैं उधर हम उनको कॉपी कर देंगे। अच्छा, एक मैं इसमें मज़े की बात आपको बताऊं, अब आप देख सकते हैं इमेज में यहाँ पे डार्क है और यहाँ पे लाइट है। ये Healing Brush Tool की खासियत ये है कि अगर मैं यहाँ से डार्क वाले एरिया से भी पिक करके पिक्सल्स को यहाँ पे लाइट वाले एरिया में लगाऊं तो आपने देखा कि ये डार्क्स को यहाँ पे कॉपी नहीं कर रहा, यहाँ पे लाइट जो है वो बिल्कुल भी इमेज की ख़राब नहीं हुई। तो ये बेसिकली इसकी, अ, Healing Brush Tool की एक ख़ास बात है। लेकिन आपने कोशिश यही करनी है, ये तो मैंने आपको सिर्फ समझाने के लिए यहाँ से आके पिक किया और यहाँ पे आके लगाया, बट एक्चुअली आपने करना यही है कि आप जब Healing Brush Tool को यूज़ कर रहे होंगे तो आपने जो करीब तरीन एरियाज़ होंगे, यानी मैं यहाँ से क्लिक करता हूँ, यहाँ से पिक करके पिक्सल्स करीब करीब एरिया से आपने पिक्सल्स को पिक करते जाना है और यहाँ पे आके आपने लगाते जाना है। ये देखें, अगर यहाँ से कुछ थोड़ा सा आपने ध्यान रखना है, अगर कलर्स या लाइट का थोड़ा सा गड़बड़ हो, प्रॉब्लम हो, तो आपने उसको फ़ौरन अनडू करके उसको आपने जो है वो दोबारा करना है। तो ये देखें दोस्तों, आपके सामने है कि इमेज आपका जो है वो बहुत खूबसूरती से और बड़ी आसानी से क्लीन होता जा रहा है। अच्छा, इसमें एक और चीज़ का हमने जो ख्याल रखना है वो ये है कि अब ये मैं पिक करके ड्रैग कर रहा हूँ, ठीक है। आपने बहुत ज़्यादा लंबा ड्रैग नहीं करना, यानी ये पूरा लंबा नहीं ड्रैग करना। आपने कोशिश करनी है कि जो छोटे-छोटे आपने एरिया से करीब-करीब के एरिया से पिक करते जाना है और थोड़ा-थोड़ा आपने ड्रैग करते जाना है ताकि ये जो आपका मसला है ये बड़ी आसानी से हल हो जाए। अदरवाइज़ फिर वो आपके जो इमेज है उसकी जो लाइट है वो डिस्टर्ब होने का थोड़ा सा ख़तरा रहेगा। अच्छा, अब ये जो एरिया है ये हम आगे चल के एक और टूल है उसकी मदद से हम इस तरह के प्रॉब्लम्स को सॉल्व करते हैं। ये फ़िलहाल आपको ये जो आपके पास हीलिंग ब्रश टूल है इसकी मदद से हम इसको नहीं करेंगे, हम आगे चल के एक और टूल पढ़ेंगे जिसकी मदद से हम ये जो एरियाज़, जिस तरह से अब ये मैं इधर अगर इसको करता हूँ तो यहाँ पे आप देखें वाइट आ रहा है, ये जो वाइट आ रहा है ये यहाँ से लाइट बेसिकली यहाँ पे कॉपी हो रही है। ये हम हीलिंग ब्रश टूल की मदद से नहीं करेंगे, ये हम एक और टूल है उसकी मदद से आगे चल के इसको ठीक करेंगे। तो मैं इसको थोड़ा सा स्पीड अप करता हूँ ताकि ये देखें हम करीब करीब के एरिया से पिक करते जा रहे हैं और उसको नीट करते जा रहे हैं। लें जी, ये आपका इमेज जो है वो आप देख सकते हैं काफ़ी हद तक जो है वो नीट क्लीन हो गया ऊपर से। अगर मैं इस लेयर को अब ऑफ़ करके दिखाऊं और फिर ऑन करके दिखाऊं तो ये देखें आपको बिल्कुल क्लियर आपके सामने कि कितनी आसानी से हमने इस इमेज को जो है वो बहुत हद तक साफ़ कर लिया है, नीट क्लीन कर लिया है हीलिंग ब्रश टूल की मदद से। कुछ अभी इसमें चीज़ें रह गई हैं वो हम आगे चल के किसी और में कोशिश करेंगे उसको क्लियर करने की। बाकी ये आपने सीखा कि हमने हीलिंग ब्रश टूल की मदद से कितनी आसानी से इमेज को नीट एंड क्लीन कर लिया। तो दोस्तों आप लोगों ने देखा कि हम लोगों ने हीलिंग ब्रश टूल की मदद से कितने आराम से, कितने मज़े से अपने इमेज को नीट क्लीन कर लिया और जो पुरानी तस्वीर ख़राब हो चुकी थी उसको हमने रीस्टोर कर लिया। तो इस तरह से आप हीलिंग ब्रश टूल की मदद से अगर अपने आपके घर में कोई ऐसी पुरानी पिक्चर पड़ी हुई है आपके ग्रैंड पेरेंट्स की या कोई भी, उसको आप बड़े आराम से रीस्टोर कर सकते हैं। जस्ट उसको स्कैन करें, फ़ोटोशॉप में ओपन करें और हीलिंग ब्रश टूल की मदद से उसमें जो भी आर्टिफैक्ट्स आ चुके हैं वो आप ख़त्म कर सकते हैं। आने वाले लेसन में हम एक और हीलिंग ब्रश टूल से मिलते जुलते टूल के बारे में बात करेंगे। तो अब आप लोगों को मैं उम्मीद करता हूँ इस टूल की काफ़ी हद तक समझ आ गई होगी। आप लोगों ने इसकी ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करनी है। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेसन में।